जय हिंद everyone, good morning to one and all. स्वागत है एक बार फिर से आपका The Tutors Academy के यूट्यूब चैनल पर और एक और शानदार जानदार से करंट अफेयर के सेशन में। मेरा नाम अभिषेक, मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। फटाफट से आइएगा भाई ऑनलाइन, फटाफट से जो भी लोग ऑनलाइन हैं please inform everyone. I guess सबको लगा कि क्लास नहीं होगी तो भाई ट्रैफिक की वजह से थोड़ा लेट हो गया। प्लीज़ इन्फॉर्म कर दीजिए भाई सभी को, एक बार मैसेज कर दीजिए जिनके भी आपके पास कॉन्टैक्ट्स हैं या कोई ग्रुप है तो एक बार फटाफट से जाइए। चलिए भाई फटाफट से आइएगा सभी लोग। गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद। चलिए भाई फटाफट से आइएगा एक बार और इन्फॉर्म करिए उन सभी लोगों को जो क्लास में जुड़ते हैं और आपके पास कॉन्टैक्ट्स हैं अगर उनके। हाँ जी, जय हिंद। जय हिंद भाई शैलेश, अर्जुन, मोनिका, शुभम, अपर्णा वत्स, कुमकुम सिंह, प्रभा चौधरी, प्रभा कुमारी सॉरी, शिवम, रितेश तिवारी, एचएसएम, आकांक्षा खरे, अर्जुन। चलिए भाई आइए फटाफट से लोग, सभी लोग ऑनलाइन। एक बार इन्फॉर्म कर दीजिएगा भाई जिसके पास भी आपके नंबर हैं, आपके पास नंबर है अगर। शुरू करते हैं फिर अपने सेशन को फटाफट से। हाँ जी, बाकी कैसे हैं सभी लोग? ऑल गुड, सब बढ़िया आई गेस। चलिए भाई एक मिनट का टाइम दीजिएगा, कनेक्ट कर लेता हूँ मैं क्लास को अपनी को फटाफट से। चलिए जी आइए फटाफट ऑनलाइन। अविनाश, विकास प्रजापति, दीपक खामकर, आदर्श दुबे, महेंद्र कुमार, खुशी सिंह। चलिए भाई फटाफट से। Thank you for your patience and thank you for your support guys. जो भी लोग ऑनलाइन है सेशन को लाइक कर दीजिए जल्दी से, सेशन को लाइक करिए, फिर शुरू करते हैं आज का session without any further delay. Already late हो चुका है। चलिए भाई शुरू करते हैं। रहेगा salute to Indian army, Pulwama attack 14 February 2019। हमारी और आप सभी की श्रद्धांजलि अर्पित करनी चाहिए हमें, है ना। And these guys motivate us, जिन्होंने अपना अल्टीमेट सेक्रीफाइस दिया है इस कंट्री के लिए, इस नेशनल फ्लैग के लिए, है ना। आई होप कि आपके भी रोंगटे खड़े होते होंगे, गूज बम्स आपको मिलते होंगे जब आप इनके शौर्य और वीरता की बातें करते होंगे, है ना, और सुनते होंगे न्यूज़ में, अखबारों में और न्यूज़ चैनल्स में, है ना।
चलिए जी फटाफट से आइएगा। तो I just want कि भाई you guys respect, respect them and their शौर्य जो इन्होंने अटेन किया है, uh, because they wanted to protect the nation, they wanted to protect our borders from enemy countries. और भली बाती ही जो है हमारी इंडियन आर्मी ने बदला भी लिया था सर्जिकल स्ट्राइक करके, है ना। तो दिखा दिया था पूरे देश को कि हम क्या करने में सक्षम हैं, है ना। और अगर बात आई तो पाकिस्तान में घुस के पाकिस्तान को भी उड़ा सकते हैं, है ना। तो यही है खास बात हमारी डिफेंस अकेडमीज़ की, चाहे वो NDA हो, चाहे वो आईएमए हो, चाहे वो ओटीए हो, चाहे वो एयरफोर्स अकेडमी हो और चाहे वो इंडियन नेवल अकेडमी हो, है ना। यही सिखाती हैं वो अकेडमीज हमें। तो that is the reason everybody, जो भी डिफेंस एस्पिरेंट्स हैं, दे आर डाइंग, मतलब they are dying, literally dying कि भाई हमें ज्वाइन करना है नेशनल डिफेंस अकेडमी या Indian military academy and all, है ना। बिल्कुल भाई, बालाकोट स्ट्राइक भी हुई, सर्जिकल स्ट्राइक भी हुई, है ना। बिल्कुल भाई, ईंट का जवाब पत्थर से, घर में घुस के मारा, है ना। चलिए भाई शुरू करते हैं सेशन को। लेक्चर नंबर रहेगा सौ। फाइनली हमने सेंचुरी आज अटेन कर ली है। वैसे तो पहले ही हो जानी चाहिए थी, बट कभी रैपिड कभी कुछ की वजह से जो है कुछ सेक्श-, कुछ लेक्चर्स जो है नहीं हो पाए, है ना। चलिए भाई, तो लेक्चर नंबर रहेगा आपका सौ फाइनली 14 फरवरी 2023। इंपॉर्टेंट हेडलाइन से करेंगे शुरुआत। पहली है क्या? Meta launches digital Suraksha campaign for safer internet day, है ना। Digital Suraksha includes the partnership with MeitY. MeitY मतलब ministry of, ministry of electronics, ministry of electronics and information technology, and information technology. Minister है हमारे डॉक्टर अश्विनी वैष्णव, डॉक्टर अश्विनी वैष्णव जी जो हैं हमारे मिनिस्टर हैं इस मिनिस्ट्री के। मेटा क्या है? फेसबुक को पहले फेसबुक बोलते थे जिसको, उसी का नाम क्या है? मेटा, है ना। तो बेसिकली ये प्रोग्राम है क्या? Programme is for digital literacy, digital literacy, ताकि लोगों को जो डिजिटल, लोग डिजिटल बने और उनका मतलब जो अगर लोगों के अंदर डिजिटल लिटरेसी आएगी, अवेयरनेस आएगा, तो बेसिकली जो साइबर क्राइम्स होते हैं और साइबर थ्रेट्स जो अलग-अलग देशों में मंडरा रहे हैं, उनसे लोग क्या है, जूझ, अ, उनसे लोग फाइट कर पाएँगे, है ना। तो याद रखिएगा किसने लॉन्च किया? मेटा। मेटा ने लॉन्च किया डिजिटल सुरक्षा कैंपेन, ठीक है, डिजिटल सुरक्षा कैंपेन, ठीक है। जय हिंद भाई, जय हिंद एंड नमस्ते भाई प्रीत, जय हिंद प्राचीपाल, सात फरवरी के बाद का पीडीएफ नहीं मिला है भाई। मयंक सर जो हैं, सरदार जो हैं, अभी आउट ऑफ स्टेशन है किसी वजह से, उनके पास ऐप की एक्सेस है, तो कल आई होपफुली वो आ जाएँगे, तो आपकी जितनी भी पीडीएफ पेंडिंग है वो सभी डल जाएँगी, तो डोंट वरी, है ना। <coughs> चलिए भाई, तो आगे बढ़ते हैं। अमृत पैक्स, अमृत, अमृत पैक्स 2023, इसमें भी डॉक्टर अश्विनी वैष्णव, यहाँ भी हैं doctor Ashwini Vaishnaw. Basically India post को जो है क्या किया गया, इंडियन पोस्ट को जो है थोड़ा, अ, अ, डेवलपमेंट के बारे में बात करी गई और प्रेस किया गया बाई मिनिस्ट्री, है ना। तो ये बेसिकली जो अमृत पैक्स है, बस आपको इतना जानना है कि भाई Amrit PACS is related to philately, philatelic, philatelic knowledge और फिलेटलिक डेवलपमेंट, फिलेटलिक नॉलेज और फिलेटलिक डेवलपमेंट। फिलेटलिक से मतलब है आपका जो आपके पोस्टल कार्ड्स होते हैं ना, जो पोस्टल कार्ड्स होते हैं, है ना, उनकी स्टडी से रिलेटेड, है ना, तो उनकी जो रिलेटेड, अ, फील्ड है उसको बोलते हैं फ्लैटनी, है ना, फ्लैटली, ठीक है, फ्लैटली एग्जीबिशन थ्रू रील्स, ठीक है। तो आज़ादी का अमृत महोत्सव, तो राष्ट्रीय फ्लैटलिक एग्जीबिशन जो हुआ है उसका नाम रखा गया क्या, अमृत पैक्स, ठीक है, अमृत पैक्स, ठीक। तो ये लिखा हुआ है the five day national philatelic exhibition Amrit PACS 2023 is organised by the department of post which has been the backbone of the country's communication for over 150 years. डेढ़ सौ सालों से जो कंपनी की री-, अ, कंट्री की रीढ़ की हड्डी बनी हुई है, है ना, अमृत पैक्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हु फाउंडेड आर्य समाज। करिए भाई अटेम्प्ट, फिर जानेंगे आर्य समाज के बारे में क्यों क्वेश्चन आया है। राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर या रामकृष्ण परमहंस। हाँ जी बताइए, हु फाउंडेड आर्य समाज, आर्य समाज की स्थापना किसने की? हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका। हाँ जी, option number A, option number B, अभी इसमें भी कंफ्यूजन है, दैट इज द रीजन कि मैंने ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे इंट्रोड्यूस कराया है, है ना। स्वामी दयानंद सरस्वती। चलिए भाई, राजा राम मोहन राय ने स्थापना करी थी ब्रह्मो समाज की, है ना, ब्रह्मो समाज की स्थापना करी थी 1885 में, है ना। स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्थापना करी थी आर्य समाज की 1875 में, 1875, अप्रैल 1875 को स्थापना करी गई थी आर्य समाज की बाय स्वामी दयानंद सरस्वती। ठीक है भाई, स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्थापना करी थी। ठीक है, तो जल्दी से लिखिए इसको।
जल्दी से नोट कीजिएगा भाई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। दयानंद सरस्वती डीएवी इन 1886, 1885, अरे ये थोड़ा एक मिनट, ये 75 से 85 के उसमें फ्लो में लिख दिया मैंने। चलिए, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना करी थी 1875 में, और राजा राम मोहन राय ने स्थापना करी थी ब्रह्मो समाज की, ब्रह्मो समाज की 1828 में, 1828 में, ठीक है। तो 1828 में ब्रह्मो समाज और 1875 में आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है। तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा, 1828 ब्रह्मो समाज, 2 से 3-4 बार आ चुका है आपका क्वेश्चन ना कि आर्य, ये ब्रह्मो समाज की स्थापना कब और किसने करी थी, तो ब्रह्मो समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय ने 1828 में करी थी, 1828, ठीक है भाई, क्लियर। चलिए, तो यही था, 200वीं एनिवर्सरी है basically. PM Modi inaugurates Dayanand Saraswati 200 birth anniversary celebration, ठीक है जी। तो यज्ञ किया महा-, अ, महर्षि दयानंद सरस्वती जी की, अ, दो हज-, दो सौवीं जयंती का, ठीक है, क्लियर। ये बैठे हुए हैं बाबा जी, ठीक है, नरेंद्र मोदी हवन करने, ठीक। ब्लैक डे का मतलब भाई पुलवामा अटैक हुआ था आज के दिन, आज के दिन 2019 में पुलवामा में जो, अ, इंडियन आर्मी के सोल्जर्स थे, they were sleeping in Uri sector, है ना, तो उसके टाइम पे जो है उसमें, अ, जो है, अ, वहाँ पर आग लगा दी थी टेररिस्ट ने घुस के उसमें टेंट्स में सोते हुए सोल्जर्स के, ठीक है। तो that is the reason कि उसको ब्लैक डे के लिए हम सेलिब्रेट, अ, ब्लैक डे मानते हैं अपने इंडियन, अ, हिस्ट्री में, है ना। चलिए भाई, वैसे पता रहना चाहिए था यार, ये ब्लैक डे पूछ रहे हो मुझसे। चलिए जी अगला, cyclone Gabrielle was recently news, it has hit which of the following nation. चक्रवात गैब्रियल हाल ही में खबरों में था, इसने निम्नलिखित में से किस देश से टकराया है, बताइए जी। यूएस, जापान, फिलीपींस, न्यूजीलैंड। हाँ जी, कहाँ टकराया cyclone Gabrielle? Akanksha Chand option number D, lieutenant Prashant Verma Japan. देखिए भाई साइक्लोन होता क्या है, साइक्लोन क्या होता है, साइक्लोन के सेंटर में, सेंटर में रहेगा लो प्रेशर, सेंटर में रहेगा लो प्रेशर और आउटर में रहेगा हाई प्रेशर, आउटर में रहेगा हाई प्रेशर। और जो हमारी विंड फ्लो करती है, जो हमारा विंड सिस्टम फ्लो करता है, वो फ्लो करता है high pressure to low pressure.
High pressure to low pressure, है ना, तो एक भंवर टाइप बन जाता है और चीजें सेंटर की तरफ एक्यूमुलेट होना शुरू होती हैं, है ना। चीजें क्या होंगी, बाहर से सेंटर की तरफ एक्यूमुलेट होना शुरू होंगी, क्योंकि हवा का जो मोड है, जो रुख है, वो कहाँ है, बाहर से सेंटर की तरफ है, बिकॉज सेंटर में लो प्रेशर है और आउटर में हाई प्रेशर है। इसको बोलते हैं आप साइक्लोन। इसका उल्टा कर देंगे अगर आप, इसका अगर उल्टा कर देंगे कि आउटर में लो प्रेशर, सेंटर में हाई प्रेशर, तो बन जाएगा एंटी साइक्लोन, वो बन जाएगा एंटी साइक्लोन। नदर्न हेमिस्फेयर में घूमता है anti clockwise, northern northern hemisphere में घूमता है एंटी क्लॉकवाइज और सदर्न हेमिस्फेयर में घूमता है क्लॉकवाइज, ठीक है। इन पर क्वेश्चन आ चुके हैं आपके ऑलरेडी एग्जाम्स में, तो इसको जो है थोड़ा सीरियसली लीजिएगा। साइक्लोन क्या होता है, सेंटर में लो प्रेशर, आउटर में हाई प्रेशर, नदर्न हेमिस्फेयर में एंटी क्लॉकवाइज घूमता है और सदर्न हेमिस्फेयर में क्लॉकवाइज घूमता है, ठीक है। तो साइक्लोन गैब्रियल जो है रिसेंटली हिट किया है कहां पर, न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में हिट किया है साइक्लोन गैब्रियल, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, याद कीजिएगा, ठीक है। बहुत सारे आ गए हैं। एक बॉम्ब साइक्लोन था, एक था हमारा बॉम्ब साइक्लोन, ठीक है, जब पारा गिर जाए 20 मिलीबार, 20 घंटे, 24 घंटे में 24 मिलीबार, है ना। बॉम्ब साइक्लोन कहाँ पे आया था आपका, कनाडा और यूएस में, कनाडा एंड यूएसए में। फिर था आपका साइक्लोन मंडूस, साइक्लोन मंडूस था एक, तो वो कहाँ आया था, इंडिया में आया था। इंडिया में कहाँ पर, बे ऑफ बंगाल में, बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बे ऑफ बंगाल। और अब है साइक्लोन गैब्रियल न्यूजीलैंड, ठीक है भाई। लास्ट पेपर में आया था, बिल्कुल भाई, लास्ट पेपर में नहीं, काफी बार आ चुका है साइक्लोन और एंटी साइक्लोन आपके NDA के पेपर में, है ना। <laughs> एंटी साइक्लोन इसका उल्टा घूमता है, हाँ भाई, एंटी साइक्लोन उल्टा घूमेगा, वो बाहर, अंदर से बाहर की तरफ घूमेगा, क्योंकि अंदर इस बार हाई प्रेशर है और बाहर लो प्रेशर है, तो high to low, high to low जाता है, है ना, तो उसको एंटी साइक्लोन बोलेंगे। क्लियर? चलिए जी आगे बढ़ते हैं। तो this is the news, cyclone Gabrielle, thousands left without power in New Zealand. तो कहां पर आया, न्यूजीलैंड में आया, भारी बारिश होने को मिली यहां पर और बाढ़ जैसे सिचुएशन बनने को हो गई, ठीक है, कहां पर, न्यूजीलैंड में। क्लियर? चलिए जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका लिथियम डिपॉजिट्स। आपको बताया था कि टर्की में हमने जब अपना, अ, ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस भेजा उधर, है ना, ऑपरेशन दोस्त के नाम से, और इधर एक अच्छी खबर आ गई, क्या जम्मू कश्मीर में हमें क्या मिल गया, जम्मू कश्मीर में लिथियम जो है डिपॉजिट्स मिले हैं। अ, lithium deposits found in J and K is India's electronic vehicle drive now set to take the fast lane. बिल्कुल इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में जो बैटरीज लगती हैं उन बैटरीज में क्या होता है? लिथियम। और लिथियम मिल गया हमें, है ना, लिथियम मिल गया। कितना मिल गया? थोड़ा बहुत नहीं मिला भाई, 5.9 मिलियन टन, 5.9 मिलियन टन इतना लिथियम मिला है, है ना। तो आप सोचिए कि इलेक्ट्रॉनिक्स व्हीकल का जो डेवलपमेंट है कितना बूस्ट करेगा इंडिया और इंडिया की इकोनॉमी, है ना। तो it is a very good and major development in recent news, है ना। तो क्या है, Indian mines ministry on Thursday announce that 5.9 million tons of lithium reserves have been found for the first time in the country in Jammu and Kashmir, है ना। Geological Survey of India for the first time established lithium inferred sources G3 of 5.9 million tons in the Salal Haimana area of the Reasi district of Jammu and Kashmir. ये भी याद रखना है आपको, ठीक है, ये एरिया जरूर याद रखेंगे। सलाल हैमाना, सलाल हैमाना कहां पर है ये? जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट में, रियासी डिस्ट्रिक्ट ऑफ जम्मू कश्मीर के अंदर है आपका ये, जहां पर हमें मिले हैं लिथियम, लिथियम रिजर्व, लिथियम जो है डिपॉजिट्स, ठीक है। तो 5.9 million ton Reasi district of Jammu Kashmir. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023, बताइए जी कहां पर हुई? वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 कहां पर हुई बताइए, anybody? Madness infinity ninja after after how many days? Dubai, lieutenant Prashant Verma, anybody else? World government summit Dubai, Chhavi Chaudhary. चलिए भाई वेरी गुड, आंसर है आपका दुबई, ठीक है। तो ये वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट कहां पर हुई है? दुबई में हुई है, ठीक है। तो this is it. World government summit 2023 to begin on February 13 in Dubai, ठीक है। The world government summit 2023 is set to begin on February 13। Theme याद रखिएगा, थीम क्या है? थीम है shaping future governments, shaping future governments, ठीक है। बाकी 20 देशों के प्रेसिडेंट इसमें शामिल हुए, इंक्लूडिंग इजिप्शियन प्रेसिडेंट जो हमारी रिपब्लिक डे परेड में क्या थे, चीफ गेस्ट थे, Abdel Fattah al Sisi, president of Republic of Turkiye, जहां पर अभी अर्थक्वेक आया हुआ है और हमने लॉन्च कर रखा है ऑपरेशन दोस्त, ठीक है, रिसेप तैयब एर्दोगन, ठीक है। तो इनके अलावा 20 प्रेसिडेंट्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया, ठीक है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट, ठीक है। क्लास के टाइम में कॉलेज जाता हूं इसलिए रिकॉर्डेड देखनी पड़ती है, ओके।
चलिए भाई नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। Uttar Pradesh government launches portal for one family one ID, ठीक है। तो भाई one family one ID card launch किया है उत्तर प्रदेश ने। क्या इसका मोटिव है भाई? इसका मोटिव बेसिकली ये है, अगर किसी फैमिली में कोई जॉबलेस है, जॉबलेस है किसी फैमिली में, बेसिकली किसी के पास सरकारी नौकरी नहीं है, किसी के पास गवर्नमेंट जॉब नहीं है, अगर फैमिली के अंदर किसी के पास भी, तो जो गवर्नमेंट स्कीम्स आएँगी, जो गवर्नमेंट स्कीम्स आएँगी और गवर्नमेंट प्लान्स आएँगे या फिर गवर्नमेंट वैकेंसीज निकलेंगी, तो बेसिकली प्रायोरिटाइज किया जाएगा इन लोगों को, प्रायोरिटाइज किया जाएगा इन लोगों को जिनके पास होगा one family one ID card, one family one ID card. इसी के अलावा बिना राशन कार्ड के जो below poverty line BPL holders होते हैं ना, तो उनको बिना राशन कार्ड के राशन मिलेगा अगर उनके पास राशन कार्ड नहीं है और ये है one family one ID card, ठीक है। तो one family one ID card जो है स्टार्ट किया है, लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ जी ने, ठीक है। आज छुट्टी है क्या? ठीक है जी, यूपी में बिल्कुल, ठीक है। तो on the basis of integrated database obtained through Parivar ID, families deprived of employment can be identified and suitable employment opportunities made available to them on priority. कि भाई अगर कोई भी बेरोजगार है फैमिली में, है ना, फैमिली के अंदर बेरोजगार हैं, तो उनको एम्प्लॉयमेंट दिलाया जाएगा अंडर दिस पर्टिकुलर आईडी, ठीक है। तो और भी हो गए ना, देखो one family one ID, one district one product, है ना, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट और ओडीओपी, ठीक है, ये भी उत्तर प्रदेश का। और एक अभी नहीं हमने लास्ट ईयर किया था क्या, one district one sport, one district one sport, है ना। तो ये तीनों जो है प्लान्स किसके हैं, यूपी गवर्नमेंट के हैं, योगी बाबा के हैं, ठीक है। One D, one district one, uh, product, one district one sport, और अब आ गया one family one ID card, ठीक है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं, preparation चेक करते हैं आपकी। चलिए जी पहला question, who has been appointed as the lieutenant governor of union territory of Ladakh? बताइए जी, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन बने हैं? अगर आपने रिवाइज किया है थोड़ा बहुत, फटाफट से दीजिएगा भाई answer. Option number D, option number D, option number D.
चलिए भाई, भाई लेफ्टिनेंट गवर्नर जो थे यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख के, पहले थे आपके राधा कृष्ण माथुर, राधा कृष्ण माथुर थे, राधा कृष्ण माथुर, ठीक है। ये दूसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर थे लद्दाख यूनियन टेरिटरी के। पहले जो थे वो थे गिरीश चंद्र मुर्मू जी, गिरीश चंद्र मुर्मू जी पहले lieutenant governor of Ladakh. Girish Chandra Murmu ji को लेटर ऑन कैग भेज दिया गया था, comptroller and auditor general of India बनाकर, ठीक है जी। दूसरे नंबर पर बने Radha Krishna Mathur lieutenant governor of Ladakh. अब तीसरे नंबर पर जो बने हैं ब्रिगेडियर साहब बने हैं, retired brigadier doctor B D Mishra, retired brigadier, retired brigadier हैं डॉक्टर बी डी शर्मा। तो ये बने हैं हाल ही में लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ लद्दाख, ठीक है। गुलाब चंद कटारिया, गुलाब चंद कटारिया गवर्नर बने हैं असम राज्य के, असम के जो है गवर्नर बने हैं गुलाब चंद कटारिया। फगू चौहान जो पहले बिहार के गवर्नर थे, जो पहले बिहार के गवर्नर थे, उनको भेज दिया गया हिमाचल प्रदेश, उनको भेज दिया गया हिमाचल प्रदेश, फगू चौहान, ठीक है भाई। और जो रमेश व्यास हैं, रमेश व्यास जी को भेज दिया गया महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के गवर्नर बने हैं रमेश व्यास, ठीक है। रमेश व्यास, गुलाब चंद्र कटारिया असम, फगू चौहान, नहीं नहीं, एक एक्सक्यूज मी, एक्सक्यूज मी, थोड़ा सा कंफ्यूजन है। देखिए है क्या, जो आपके गवर्नर थे अर्लेकर साहब, अर्लेकर साहब थे हिमाचल प्रदेश के, तो हिमाचल प्रदेश वालों को भेजा है बिहार। मैंने उल्टा बोल दिया कि बिहार वाले को भेज दिया हिमाचल प्रदेश, नहीं ऐसा नहीं है। जो अर्लेकर जी थे हिमाचल प्रदेश के गवर्नर, उनको भेज दिया गया बिहार का गवर्नर बना के, और फगू चौहान जो बिहार के गवर्नर थे उनको भेज दिया गया सिक्किम का गवर्नर बना के, उनको भेज दिया गया सिक्किम का गवर्नर बना के, ठीक है। तो इसी तरह से आपको ये लिस्ट पूरी याद हो जाएगी, तेरह का तेरह। मेघालय पक्का, आर यू श्योर? चलिए एक बार चेक कर लेते हैं, गलत नहीं जाना चाहिए। फगू चौहान, सिक्किम और मेघालय, अ, हाँ जी, गवर्नर ऑफ मेघालय, सॉरी। चलिए भाई, कभी-कभी निकल जाता है यार दिमाग से, के लिए माफी चाहेंगे, ठीक है, क्योंकि हाल ही में रिसेंट अपॉइंटमेंट है, पाँच छह दिन तक इनको लगातार पढ़ते रहेंगे तब जाके याद होंगे, है ना। तो गुलाब चंद कटारिया असम, फगू चौहान मेघालय।
फगू चौहान जी मेघालय। फगू चौहान पहले बिहार के थे, अब मेघालय भेज दिया। रमेश व्यास जी को महाराष्ट्र भेज दिया और डॉक्टर बी डी मिश्रा जो रिटायर्ड ब्रिगेडियर हैं वो पहुँच गए लद्दाख। ठीक है जी, बिहार से मेघालय, भाई साहब किस्मत बदल गई है ना। Bihar <laughs> Bihar is not that good state ना, और मेघालय की ग्रीनरी, मेघालय का नेचर है ना अल्टीमेट है ना, दैट इज अल्टीमेट। ठीक है, चलिए भाई तो आगे बढ़ते हैं। Vishwa Bharati University which was seen in the news recently is located in which state? बताइए जी, विश्व भारती यूनिवर्सिटी किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल और उड़ीसा। हाँ जी, option number C West Bengal, Vishwa Bharati University, important question है। Vishwa Bharati University option number C. चलिए भाई, भाई विश्व भारती यूनिवर्सिटी क्या बनने जा रही है? यूनेस्को की हेरिटेज साइट और UNESCO world's first living heritage, living heritage university, living heritage university बनने जा रही है विश्व भारती यूनिवर्सिटी, जिसकी स्थापना किसने करी थी? रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने करी थी, जिसकी स्थापना कहां पर? शांति निकेतन। और शांति निकेतन कहां पर है? वेस्ट बंगाल के अंदर। Option number C West Bengal is the right answer. ठीक है, वेरी गुड। ठीक है, दीदी का प्रदेश। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन टाइम। फर्स्ट क्वेश्चन आपका कीजिए attempt. PM Modi inaugurated 15th edition of the Aero India show in Bengaluru, Karnataka. अरे यार ये दो है, ऑप्शन नंबर टू। चल भाई, with hopes of local production boost, the theme this year is the runway to a billion opportunity. हाँ जी बताइए सर, अभी बनी नहीं है, बात चल रही है। हाँ जी बात चल रही है, मैं यही बोला बनने को जा रही है। Both are correct, B only two, H S M. H S M option number A गलत क्यों है ये भी बताइए भाई साथ के साथ। ऑप्शन नंबर ए गलत क्यों है, जो लोग बोल रहे हैं कि only two. This is fourteenth edition, very good. चलिए भाई थीम क्या है? थीम है the runway to a billion opportunity, the runway to a billion opportunities. ठीक है, और ये सब सही है कि प्रधानमंत्री मोदी ने इनॉग्रेशन किया है, कहां पर किया है? बेंगलुरु कर्नाटका के अंदर किया है, बट फिफ्टींथ एडिशन नहीं है, फोर्टींथ एडिशन है। Fourteenth edition of Aero India show has begun in Bengaluru Karnataka. ठीक है, इसकी मेन जो <laughs> मेन जो एम है वो एम यही है कि इंडिया का जो मेड इन इंडिया, जो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स हैं, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स हैं, उनको हम आउटर मार्केट्स का रास्ता दिखाएं, है ना, और उनका प्रोडक्शन बढ़े, उनका प्रोडक्शन बढ़े, जैसे कि तेजस हो गया, है ना, लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड हो गया, है ना, और अभी हमने बनाया है एडवांस हेलीकॉप्टर मार्क थ्री, जो अभी हमने दिया था, अ, इंडियन कोस्ट गार्ड को, है ना। तो ये सब जो डेवलपमेंट्स हैं इन पर जो है फोकस किया जाए, है ना। दैट इज द रीजन कि भाई ये एरो इंडिया शो जो है, अ, हम ऑब्जर्व करते हैं, इनॉग्रेट करते हैं हर साल, ठीक है। बिगेस्ट एयर शो है, ठीक है। हाँ जी, सूर्य किरण भी है और H L F T, H L F T, अ, फोर्टी टू भी है, है ना। चलिए पूरा डेटा मैंने आपको दिया हुआ है, दिस इज द डेटा, ठीक है। पहले ये न्यूज़ पढ़ लीजिए। एरो इंडिया शो 2023 इज बेंगलुरु, in Bengaluru, what is the exhibition about. तो अब पढ़ते हैं what is the exhibition about. Exhibition about this, the objective of the programme is to promote indigenous production and air events and measure the to attract foreign investment, है ना, ताकि क्या है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आए कहां पर, मेक इन इंडिया को बूस्ट करने के लिए। जैसे आपने देखा होगा हाल ही में हमने सुखोई थर्टी एम के आई परचेज किया था रशिया से, साथ के साथ हमने टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ले लिया, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर ले लिया कि जो नंबर था कुछ जो हमें चाहिए था वो तो रशिया से डायरेक्ट आ गया। इन फ्यूचर सुखोई थर्टी एम के आई कहाँ बनेगा, इंडिया में बनेगा, ठीक है। तो जब इंडिया में बनेगा पैसा चाहिए होगा तो कुछ हमारी गवर्नमेंट लगाएगी और कुछ बाहर से इन्वेस्टमेंट हम सीक करेंगे। उन्हीं इन्वेस्टमेंट को सीक करने के लिए हम जो है सेलिब्रेट करते हैं एरो इंडिया शो, ठीक है। 98 foreign countries are participating in this programme. MOUs, memorandum of understanding worth rupees 75,000 crore are likely to be signed during the event. इस इवेंट के दौरान लगभग 75,000 करोड़ के समझौतों पर हस्ताक्षर किए जाएंगे, है ना। तो in the Indian pavilion section 115 companies will display 227 products made in India. The fully configured LCA Tejas Mark 1, LCA Tejas Mark 1, Tejas का ये एडवांस वर्जन है। इसमें इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी ने जो जो रिकमेंडेशंस बताई थी, जो जो अमेंडमेंट्स करने को, चेंजेस करने को बताए थे, वो सब कर दिए गए हैं और इसमें लगा दिया mark 1 is the main attraction of these products. Made in India Tejas light combat aircraft, advance light helicopter Dhruv mark 3 and 4, light combat helicopter Prachand, S T T 40 trainer aircraft of H A L, ठीक है जी। ये जो एस टी टी 40 ट्रेनर है ना, इसको बोलते हैं आप सूर्य किरण, इसका नाम है सूर्य किरण, ठीक है जी। S T T 40 trainer aircraft, ठीक है। तो these were, these will be the major attraction in the Air India show, ठीक है।
चलिए जी आगे बढ़ते हैं। For assistant to refugees which among the following was awarded UNESCO peace prize? बताइए जी किसको मिला शरणार्थियों की सहायता के लिए? बेसिकली रेफ्यूजीज के लिए अपने डोर्स ओपन किए थे, रेफ्यूजीज के लिए अपने डोर्स ओपन किए थे जब पूरा देश, पूरा, अ, ग्लोब जो है रेफ्यूजीज को भगा रहा था अपने यहाँ से, तो <laughs> जर्मनी ने अपने डोर्स ओपन किए थे उनके लिए। किसने? जर्मनी ने। तो जर्मनी की फॉर्मर चांसलर जिनका नाम है Angela Merkel, former chancellor of Germany Angela Merkel. जैसे यहाँ पर प्रधानमंत्री होता है, जर्मनी में चांसलर होता है, main power holder. Angela Merkel को मिला है, मार्कल को मिला है, ठीक है जी। क्या? UNESCO peace prize, UNESCO Paris France, Paris France, Audrey Azoulay, Audrey Azoulay secretary general, ठीक है जी। United Nation environment, sorry United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Okay भाई, साक्षी शर्मा। चलिए जी, तो this is the news. Merkel awarded UNESCO peace prize for opening Germany to refugees. तो she is Angela Merkel, option number D, ठीक है। चलिए भाई अगला question, recently Real Madrid defeated which of the following clubs to win its fifth club world cup title at FIFA club world cup final in Rabat Morocco. तो आपको ये भी याद रखना है कि ये क्लब वर्ल्ड कप कहाँ हुआ, तो ये क्लब वर्ल्ड कप हुआ रबात मोरक्को के अंदर, ठीक है। तो आपको बताना है कौन सी टीम को हराया है रियल मैड्रिड ने, अल नसर, अल हिलाल, फ्लेमिंगो या सिएटल साउंडर्स। हाँ जी, option number A, option number B, okay जी। चलिए भाई देखिए क्या है, दो न्यूज, अ, दो तीन क्वेश्चंस हैं कि भाई फीफा क्लब वर्ल्ड कप का फाइनल कहां पर हुआ, कहां पर हुआ ये कप, रबात मोरक्को के अंदर। तो एक तो क्वेश्चन यही हो गया कि भाई फीफा क्लब वर्ल्ड कप कहां पे हुआ है, मोरक्को के अंदर हुआ है। दूसरा क्वेश्चन का आंसर ये मिल गया आपको कि कौन जीता है, रियल मैड्रिड जीता है, रियल मैड्रिड। और रियल मैड्रिड ने हराया है अल हिलाल को, अल हिलाल को हराया है, option number B, option number B Al Hilal, ठीक है भाई, Al Hilal, option number B, ठीक है जी। तो option number B Al Hilal will be your right answer and this is the news. Real Madrid beats Al Hilal 5-3 to win 8th club world cup, ठीक है। तो याद रखिएगा कौन जीता, रियल मैड्रिड जीता है, ठीक। चलिए जी next, Which Indian athlete won gold in the shot put event at the Asian Indoor Athletics Championship? किस भारतीय एथलीट ने एशियाई इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में शॉट पुट स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? बताइए भाई, फटाफट से दीजिएगा answer. Asian Indoor Athletics Championship. Option number B, option number B, option number D, option number A. चलिए जी भाई, एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप, पहला क्वेश्चन, इंडिया ने कितने कितने मेडल जीते? तो इंडिया ने टोटल आठ मेडल जीते हैं, टोटल आठ मेडल जीते हैं। दूसरा question, Asian indoor athletic championship कहां पर हुई? तो ये हुई है कजाकिस्तान, ये हुई है कजाकिस्तान के अस्ताना में, अस्ताना, कजाकिस्तान अस्ताना, ठीक है। और ये तीसरा क्वेश्चन कि शॉर्ट पुट इवेंट में गोल्ड मेडल किसने जीता? एक ही गोल्ड मेडल है आठ में, आठ में एक ही गोल्ड मेडल है और गोल्ड मेडल शॉर्ट पुट में आया है Tajinder Pal Singh Toor, option number A, Tajinder Pal Singh Toor, ठीक है। टोटल आठ मेडल, एक गोल्ड मेडल किसमें आया? शॉर्ट पुट में। इवेंट कहां पर हुआ? इवेंट हुआ कजाकिस्तान अस्ताना के अंदर, ठीक है भाई, तजाकिस्तान अस्ताना, ठीक। तो आठ मेडल हैं। देखिए क्या क्या होते हैं, गोल्ड होता है, सिल्वर होता है, ब्रॉन्ज होता है, ठीक है। तो एक इंडिया ने गोल्ड जीता, एक इंडिया ने ब्रॉन्ज जीता और बाकी छह जीते सिल्वर, ठीक है जी। एक गोल्ड, छह सिल्वर, एक ब्रॉन्ज के साथ टोटल आठ मेडल जीते हैं इंडिया ने इस पर्टिकुलर इवेंट में, एशियन इंडोर एथलेटिक्स चैंपियनशिप, ठीक है। चलिए, मैडनेस इन्फिनिटी के पास ब्रॉन्ज है शॉर्ट पुट में, वेरी गुड। चलिए जी, तो यही है question, shot putter Tajinder Pal Singh Toor wins gold at Asian Indoor Athletics Championship, ठीक है। चलिए जी, next question, recently news article 105 deals with which one of the following. हाल ही में समाचारों में रहा अनुच्छेद 105 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बताइए जी। Powers and privileges of the houses of the parliament, impeachment of the president, appointment of the governor या मोशन ऑफ थैंक्स। बताइए जी। आर्टिकल 105 ए और डी, एचएसएम बोल रहा है ए और डी, और कोई?
हाँ जी, जल्दी से दीजिए भाई आंसर। ऑप्शन नंबर ए। चलिए भाई, ऑप्शन नंबर ए है इसका सही जवाब। Article 105 is, article 105 powers and privileges of the houses of parliament. ठीक है भाई, लोकसभा और राज्यसभा में जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं उनको क्या प्रिविलेजेस और क्या पावर्स हैं, ठीक है, जैसे कि freedom of speech and all, ठीक है, उन पर कोई लीगल कार्रवाई ना की जाए जब वो एमपी हैं, ठीक है, तो उससे रिलेटेड जो पावर्स एंड प्रिविलेजेस हैं वो आती हैं आपकी आर्टिकल 105 के अंदर। ठीक है, अगर हम बात करें इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट की, तो इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट आता है आर्टिकल 61 के अंदर। अपॉइंटमेंट ऑफ द गवर्नर ये आता है आपका आर्टिकल, अपॉइंटमेंट ऑफ गवर्नर ये आता है कि भाई अपॉइंट करेगा इंडिया के गवर्नर को, और इंडिया का गवर्नर जो है, अ, काम करेगा कैबिनेट, स्टेट कैबिनेट के, अ, बेसिकली, अ, स्टेट कैबिनेट की उस पर सलाह पर, है ना। तो ये आता है आपका आर्टिकल 153 एंड 154। आर्टिकल 153 और 154 में दिया हुआ है, अ, गवर्नर के अपॉइंटमेंट का, और गवर्नर स्टेट की जो गवर्नमेंट है, कैबिनेट है, उसकी मंजूरी पर और उसके सजेशन पर काम करेगा, है ना। तो वो दिया हुआ है आर्टिकल 163 के अंदर, 163 के अंदर। और ये जो मोशन ऑफ थैंक्स है ये किसी आर्टिकल के अंदर नहीं है। Motion of thanks basically rule number 17 है, रूल नंबर 17 of Indian parliament, rule number 17 of Indian parliament, motion of thanks. Motion of thanks क्या होता है? भारत का राष्ट्रपति जो होता है, भारत का राष्ट्रपति पहला जो क्या बोलते हैं, पहला सेशन जो है एड्रेस करेगा of every fiscal year, every fiscal year का पहला जो है सेशन जो है, अ, एड्रेस करेगा भारत का राष्ट्रपति, president of India, president of India. ठीक है, तो उसमें जो बेसिकली सारे मेंबर्स होते हैं वो एक तरह से थैंक्स बोलते हैं किसको, प्रधा-, राष्ट्रपति को, कि अंडर हिज स्टैंप जो कि एक फिस्कल में काम हुआ है, ठीक है, उसके लिए उनको थैंक करते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं मोशन ऑफ थैंक। ठीक है जी, तो आंसर रहेगा आपका power and privileges of house of the parliament. ठीक है भाई, मिस्टर बरुआ पंत, आपकी शादी फिक्स कर दूं क्या? एक लड़की है मेरी नजर में, डीआईजी है पंजाब पुलिस में, मरवाएगा भाई साहब। चलिए जी, next, article 105 of Indian constitution, it deals with the powers and privileges of the houses of the parliament collective, its members, individual and committees. It has the following provisions. There shall be freedom of speech in the parliament.
MPs are exempted from any legal action for any statement made or act done in the course of their duties in the parliament. ठीक है, पार्लियामेंट में अगर एमपीज ने कुछ भी बयान दिया है, ठीक है, उस पर केस नहीं कर सकता, उस पर कोई भी केस नहीं हो सकता, उस पर कोई लीगल एक्शन नहीं हो सकता। ठीक है भाई, this immunity extends to certain non members as well, the attorney general of India, the minister who may not be a MP but speaks in the house. ठीक है, ये इम्यूनिटी और किसको दी जाती है? एक तो अटर्नी जनरल को, जो कि अटर्नी जनरल होता है आपका सरकारी वकील, सरकार का हाईएस्ट लीगल ऑफिसर, ठीक है, और किसी मिनिस्टर को जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट नहीं है बट स्पीक मतलब बोलने आया है। ठीक है, this article guarantees that MPs can carry out their duties without interruption और fear, upholds the dignity and authority of the parliament and supports its democratic operation. कि भाई जो एमपीज हैं वो बोल सकें और अपना काम कर सकें, अपनी ड्यूटी कर सकें विदाउट एनी डर के, किसी इंटरप्शन के बिना। Instead of the court, the speaker of the house will deal with the instances where a member goes beyond the bounds of permissible free expression. इसके अलावा अगर कोई एमपी अपनी हदें पार करता है, ठीक है, तो उसके ऊपर कार्रवाई करने का जो डिसीजन है वो लोकसभा के स्पीकर के पास है, ना कि सुप्रीम कोर्ट के पास। ठीक है जी, कोर्ट के पास नहीं है वो, अ, जो है किसके पास है? लो-, अ, लोकसभा के स्पीकर के पास राइट है। ठीक है, तो दिस इज आर्टिकल 105, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए जी, last but not the least, India during its G twenty presidency is planning to propose, uh, the launch of a global initiative Meera to encourage, बताइए जी क्या एनकरेज करने के लिए लॉन्च किया गया है? Joint missions to Mars, consumption and production of millets, to tackle with mass, uh, destruction due to disasters, none of the above. हाँ जी बताइए, ग्लोबल इनिशिएटिव प्रपोज करने जा रहा है इंडिया जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी के अंदर, इसका नाम है मीरा। बताइए भाई, option number A, option number B, anyone else? Option A, option A. चलिए भाई क्या है देखिए, भारत वर्ल्ड के अंदर बड़े प्रोड्यूसर्स में आता है ऑफ मिलेट्स, मिलेट्स के प्रोड्यूसर्स में आता है। ठीक है जी, सीड करेंसी बोला गया है इसको, इसको बोला गया है सीड करेंसी, मिलेट्स को क्या बोला गया है? सीड करेंसी, है ना। तो ये बेसिकली जो ग्लोबल इनिशिएटिव है ये लॉन्च किया गया है consumption and production of millets.
Production of consumption of millets, ठीक है जी, मिलेट्स के लिए लॉन्च किया है, लॉन्च होने जा रहा है। क्या है भाई मीरा, इसको पढ़ते हैं, देखिए, ठीक। The union budget 2023-24 has accorded high priority to millets. Major millets in India क्या क्या है? ज्वार है, बाजरा है, रागी है, ठीक है। Indigenous variety of small millets like kodo, kutki, chena and sanwa, ठीक है। तो आप याद रखिएगा। और एविडेंस मिले हैं मिलेट्स के कहां पर? इंडस वैली सिविलाइजेशन में भी मिले हैं, है ना, इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर भी मिले हैं मिलेट्स के जो एविडेंसेस हैं, ठीक है। तो ये पढ़ लेना एक बार, याद रखिएगा इस चीजों को, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। मेजर प्रोड्यूसर्स क्या है? राजस्थान हाईएस्ट, कल बोला था मैंने आपको कि भाई क्यों है राजस्थान में कि साढ़े छः छः सात सात फुट के भी लोग मिल जाते हैं, है ना, क्या क्या कारण है भाई साहब? ये मिलेट कारण है, है ना। आप याद कीजिए ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी आपको कराया था मैंने, तो ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी बेसिकली उसमें भी जो है मिलेट्स का जिक्र था। तो मिलेट्स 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 क्यों हो रहा है? Basically 2023 is a international year of millets. 2023 जो है क्या है? इंटरनेशनल ईयर फॉर मिलेट्स, ठीक है जी, मिलेट्स के लिए इंटरनेशनल ईयर है 2023, ठीक है, ठीक। चलिए भाई, तो याद रखिएगा इसको। Accounting nearly 41 of the world production, पूरे वर्ल्ड का 41% जो है भारत प्रोड्यूस करता है मिलेट्स को, ठीक है, ठीक। चलिए भाई, चलिए तो पढ़ लेना इसको एक बार यार, डेटा बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से, ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन दे देगा which one of the following crops are not a millet, है ना, आर नॉट अमंग मिलेट्स और आर मिलेट्स, ऐसे पूछ लेगा, तो आप इसको एक बार पढ़ लीजिएगा, ज्वार, बाजरा, रागी, जो भी इसमें फसल दी हुई है, ठीक है। चलिए फिर <laughs> आज इतनी हो पाएगी क्लास क्योंकि अभी टाइम हो रहा है, है ना। चलिए फिर आज देरी के लिए माफी चाहूंगा फिर से एक बार। चलिए फिर मिलते हैं अपना इंग्लिश के सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, बाय बाय।